नमस्कार माधिर इस किचिन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं तूरई के पकोड़ें उसके लिए लगने वाली सामगरी तूरई तेल, नमक, केंग, लाल मेच पाउडर, हल्दी, हजवेन, तील, बेसन अभी हम बेसन का घोल कर लेंगे एक बाउल में तील, अजवेन डालेंगे उसमें एक चमच हल्दी डालेंगे उसमें एक चमच हींग डालेंगे अभी एक चमच लाल मेच पाउडर और एक चमच नमक मिला देंगे अभी इसमें पानी मिला लिया उसमें बेसन मिलाया अभी इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे जितना जरूरत पड़े उतना है पानी मिलाएंगे अभी हम गास पर कढ़ाई रख देंगे और उसमें तेल गरम करेंगे तेल गरम होने के बाद उसे तेल में फ्राइ कर लेना है उसे अच्छे से दोनों बादों से फ्राइ कर लेंगे अभी देखिए इसका कलर गोल्डन ब्राउन जैसे हो रहा है यानि यह अच्छे से फ्राइ हो गए अभी इसे कड़ाई से निकाल दीजे और टिशू पेपर पर रख दीजे टिशू पेपर तेल को खीच लेगा और हमारे बजिया में तेल कम हो जाएगा इसे डिश में निकाल कर टोमाटो सॉस या फिर चत्मी के साथ परूसे अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजे और सब्सक्राइब कीजे और कमेंट कीजे